CBSE worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 6 साइंस का चैप्टर 6, जिसका नाम है the living organisms characteristics and habitat, ये डिस्कस करेंगे। तो नई वाली ncert बुक में तो ये चैप्टर 6 है, पुरानी वाली ncert बुक अगर आपके पास है तो उसमें आपको ये चैप्टर 9 है। तो जिस बुक को भी आप फॉलो कर रहे हो उसी हिसाब से देख लेना। बाकी अंदर का कंटेंट सेम है, सिर्फ क्योंकि नई वाली ncert बुक में कुछ चैप्टर रिमूव हो गए हैं उसकी वजह से नंबरिंग चेंज हुई है। ठीक है, तो मैं नई वाली बुक से ही पढ़ाऊंगा। पहेली और बूझो वेकेशन पे गए थे, छुट्टियों पे गए थे, to many places of interest. Places of interest ये एक फ्रेज है इंग्लिश का, इसका मतलब होता है कि ऐसी जगह जहाँ लोग घूमने जाते हैं, जहाँ जाना लोगों को पसंद होता है। तो पहेली और बूझो अपनी छुट्टियों में ऐसी जगह गए। तो एक ऐसी ट्रिप थी, एक ऐसा सफ़र था जहाँ पर वो लोग कहाँ गए, to the river Ganga in Rishikesh. Rishikesh Uttarakhand का एक शहर है, तो वहाँ पर गंगा नदी को विजिट करने गए। वैसे गंगा नदी तो बहुत जगह से गुजर के जाती है, लेकिन वहाँ की जो सराउंडिंग है आसपास इस तरह से है कि वहाँ पर लोग जाना पसंद करते हैं, तो वहाँ पर ये लोग गए। उन्होंने हिमालय के माउंटेन को क्लाइंब किया जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड थी। वहाँ पर उन्होंने बहुत सारे तरीके के ट्रीज देखे, माउंटेन से पहाड़ों पे बहुत सारे पेड़ देखे, जैसे आपका ओक्स हो गया, पाइंस हो गया एंड देवदार हो गया। तो ये सारे ट्रीज उन्होंने देखे, very different from the ones near their home on the plains. तो वो जो ट्री वहाँ पर उनको देखने को मिले वो बहुत ज़्यादा अलग थे जो कि उनके घर के आसपास थे। तो पहेली और बुझो प्लेन एरिया में रहते हैं, मैदान वाले एरिया में रहते हैं। तो अगर आप प्लेन वाले एरिया में रहते हो तो आपको आसपास जो पेड़ दिखेंगे वहाँ जाओगे तो आपको अलग तरीके के ट्रीज दिखेंगे माउंटेन एरिया में। एक और ट्रिप में वो राजस्थान ट्रेवल किए और उन्होंने कैमल की सवारी की थ्रू द हॉट डेजर्ट। बहुत गर्म रेगिस्तान था, उसमें उन्होंने ऊँट की सवारी की। उन्होंने कलेक्ट किया कुछ अलग-अलग तरीके के कैक्टस प्लांट, जो कैक्टस वाला प्लांट होता है ना अपनी ट्रिप पे, तो वहाँ पर अलग-अलग प्लांट उनको जो देखने को मिला उसको उन्होंने कलेक्ट कर लिया। फाइनली और आखिर में वो लोग कहाँ गए, उनकी पुरी की ट्रिप थी। ये ओडिशा का एक शहर है पुरी, तो वहाँ पर गए and visited the sea beach. अब ये समुंदर के किनारे है तो वहाँ जो बीच थी वहाँ पर विजिट किए। Dotted with casuarina tree. Dotted का मतलब हिंदी में होता है छितराया हुआ, यानी कोई चीज़ ढेर सारी फैली होती है बहुत दूर एरिया में, तो उसके लिए हम डॉटेड वर्ड का यूज़ करते हैं। तो कैसुएरिना जो ट्री है वो उनको वहाँ पर देखने को मिला, बहुत बड़े एरिया के अंदर वो सारे फैले हुए थे। While recollecting all the fun that they had on this trip, recollecting का मतलब होगा यहाँ पर कि याद करना। तो ट्रिप से आने के बाद जब उन्होंने याद किया कि कितना फन किया था हमने, कितना मज़ा किया था इस ट्रिप पे, अ थॉट स्ट्रक देम, एक सोच में वो फंस गए, एक सोच उनको परेशान करने लगी। क्या सोच थी वो? All these places were so different from one another. ये सारी जो जगह हम घूमे, चाहे वो माउंटेन वाला एरिया हो या डेजर्ट वाला एरिया हो या बीच वाला एरिया हो, समुंदर के किनारा हो, ये सारी जगह एक दूसरे से कितनी अलग हैं। कहीं पर कोल्ड है, कहीं पर बहुत ज़्यादा गर्मी है और ड्राई है, यानी सूखा हुआ मौसम है, जैसे डेजर्ट एरिया में अक्सर होता है।
And some places so humid, और कुछ जगह बहुत ज़्यादा ह्यूमिड है। ह्यूमिड क्या होता है, देखो इसको कहते हैं हम नमी। एक तो आपकी नॉर्मल गर्मी होती है कि हाँ गर्मी लग रही है, धूप तेज़ है, टेम्परेचर ज़्यादा है। एक गर्मी वो होती है जहाँ पर आपको पसीना बहुत निकलता है, या पसीना निकलता है तो सूखता नहीं। अक्सर ये बारिश के मौसम में होता है कि अगर गर्मी पड़ रही हो और बार-, बारिश का मौसम आ जाए, बारिश ना हो या थोड़ी हो, तो आप देखो कहते हैं नहीं बहुत उमस हो गई है, उस वक्त आपका कूलर वगैरह भी काम नहीं करता। तो ऐसे क्लाइमेट को हम ह्यूमिड कहते हैं कि बहुत ज़्यादा नमी हो गई है, उमस हो गई है। तो समुंदर के किनारे के इलाके में आपको ह्यूमिड एटमॉस्फेयर अक्सर देखने को मिलेगा। तो जब वो पुरी गए थे वहाँ पर सी बीच में, तो वहाँ पर उनको ह्यूमिड क्लाइमेट मिला होगा। और उन सभी जगह पर बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स थे। ऑर्गेनिज्म मतलब लिविंग क्रिएचर्स, जिंदा चीज़ें जो होती हैं, एनिमल हो गया, बर्ड हो गया, इंसेक्ट हो गया, इस तरह की चीज़ें ऑफ वेरियस काइंड, अलग अलग काइंड की। अब वो अर्थ की ऐसी जगह के बारे में सोचने लगे कि जहाँ पर कोई भी लिविंग क्रिएचर ना हो। अब बूझो ने जिस जगह के बारे में सोचा वो उसके घर के करीब थी, यानी उसके घर के अंदर ही थी। ही ट्राइड द कबर्ड, उसने कबर्ड को ट्राई किया। उसने ये सोचा there may not be any living organism here, कि कबर्ड के अंदर तो कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं होगा, तो कबर्ड तो बंद रहता है, उसके अंदर कौन घुस जाएगा। But he found one tiny spider in the cupboard, लेकिन जब उसने कबर्ड खोला तो एक छोटा सा स्पाइडर उसको दिखा। तो स्पाइडर है ना, मतलब लिविंग क्रिएचर तो है वहां पर। घर के बाहर भी उसे ऐसी कोई जगह नहीं मिली जिसके बारे में वो सोचे कि वहां पर कोई भी लिविंग क्रिएचर ना हो। यानी बहुत दिमाग दौड़ा के तो उसने सोचा कि चलो कबर्ड में कोई ऑर्गेनिज्म नहीं होगा, ये तो हमारे घर के अंदर है, हमारे घर के अंदर कौन घुसेगा और कबर्ड के अंदर कौन घुस जाएगा। लेकिन जब खोला तो स्पाइडर निकला। तो उसे कोई भी ऐसी जगह नहीं मिली जहां पर कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म हो कुछ तरीके के, या फिर अदर, मतलब कोई सभी ऑर्गेनिज्म उसको नहीं मिला। नीचे जो फिगर है देख सकते हो कि जैसे ये पहेली और बूझो बैठे हैं, तो यहाँ पर पीछे शीप है और ये तितलियाँ उड़ रही हैं, बर्ड्स ऊपर उड़ रही हैं, ठीक है, इधर से बैलगाड़ी जा रही है। अब पहेली भी सोचना शुरू कर दी और पढ़ना शुरू कर दिया उसने बहुत दूर जगह के बारे में। यानी पहेली ने सोचा कि घर के हमारे आसपास तो ऐसा नहीं मिल रहा है, कहीं ऐसी जगह होगी, चलो इसके बारे में पढ़ते हैं कि जहाँ पर कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म ना हो। तो उसने जब पढ़ा कि लोगों को एक छोटा सा लिविंग ऑर्गेनिज्म मिला है जो कि कहाँ था, ओपनिंग ऑफ वॉल्केनोज, यानी ज्वालामुखी जो कि इतना गर्म होता है, आग निकल रही होती है, लावा उसके अंदर से निकल रहा होता है, वहाँ के बारे में तो हम सोचेगा वहाँ कौन सा ऑर्गेनिज्म होगा, जो जाएगा वो तो जल ही जाएगा, बिल्कुल गायब हो जाएगा, मतलब अगर उसके करीब भी जाओगे तो रोस्ट हो जाओगे आप, तो वहाँ तो कोई ऑर्गेनिज्म नहीं होगा। लेकिन जब उसने पढ़ा तो पता चला वहाँ भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म मिला जो कि बिल्कुल वॉल्केनो के ओपनिंग पे वहाँ पर पाया जाता है। ये आप इमेज देख सकते हो, ये एक ऑर्गेनिज्म है जो कि वॉल्केनोज के अंदर पाया जाता है, वहीं रहता है वो। 6.1 organisms and the surrounding where they live. तो कुछ ऑर्गेनिजम्स के बारे में जानेंगे और वो कहाँ रहते हैं उनके बारे में जानेंगे। एक और चीज़ जो कि पहेली और बुझो सोच रहे थे वो ये थी the kind of living organism that were present in different location that they had visited, कि अलग-अलग जो ऑर्गेनिज्म उनको देखने को मिले अलग-अलग जगहों पर जो विजिट करे उसके बारे में वो सोच रहे थे। उन्होंने सोचा कि डेजर्ट्स में, रेगिस्तान में तो कैमल होते हैं, माउंटेन एरिया पे चले जाएंगे तो वहाँ हमको गोट और याक देखने को मिली। पुरी के अंदर कुछ अलग तरीके के क्रिएचर थे, जैसे क्रैब्स हो गया, केकड़ा जो होता है वो बीच पे देखने को मिला, और वैरायटी ऑफ फिश देखने को मिली जो कि जो वहाँ पर फिशरमैन थे, मछुआरे थे समुद्र के, वो पकड़ रहे थे। और फिर कुछ और क्रिएचर्स उनको मिले जैसे कि एंट्स हो गया, चींटियाँ हो गई, जो कि प्रेजेंट थी इन सारी अलग अलग जगहों पर। यानी जो तीन जगह उन्होंने घूमी थी वहां पर कुछ चीज़ें तो ऐसी मिली जो एक जगह थी दूसरी जगह नहीं थी। जैसे कैमल था तो वो उनको डेजर्ट में ही मिला, माउंटेन एरिया और समुद्र किनारे उनको कैमल देखने को नहीं मिला। इसी तरह माउंटेन एरिया में उनको गोट और याक देखने को मिला जो कि और जगह नहीं मिला। क्रैब्स उनको बीच में मिला जो कि और बाकी दो जगह पर नहीं मिला। तो ये वो ऑर्गेनिजम्स थे जो कि अलग अलग जगह पर मिले कि भाई ये यहीं पर मिलेंगे और दूसरी जगह पर बहुत मुश्किल है कि वो मिले। लेकिन कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे थे जैसे कि उन्होंने एंट देखा, चींटियाँ, वो तीनों जगह थी, डेजर्ट में गए वहाँ भी चींटियाँ, माउंटेन पे गए, बीच पे गए, वहाँ पर भी उनको चींटियाँ देखने को मिली। इसी तरह जिस तरीके के प्लांट वहाँ उनको देखने को मिले जिन इलाकों में, वो अलग थे दूसरे इलाके से। यानी डेजर्ट्स में उनको अलग तरीके के प्लांट देखने को मिले, माउंटेन में अलग, बीचेस पे अलग तरीके के प्लांट देखने को मिले। What about the surroundings in these different region? तो इन अलग अलग इलाकों की सराउंडिंग के बारे में क्या? सराउंडिंग मतलब आसपास, वहां पर गए आसपास जो चीज़ें आपको देखने को मिली वो कैसे थी। प्लांट और एनिमल तो आपने देख लिया, उसके अलावा और भी जो चीज़ें आपको देखने को मिली वो कैसी थी? वर दे द सेम, क्या वो सेम थी? तो इसका आंसर होगा नो। जैसे डेजर्ट एरिया में जाओगे तो वहाँ आपको रेत मिलेगी, माउंटेन एरिया पे गए तो वहाँ पर आपको पहाड़ देखने को मिले, बड़े बड़े पत्थर आपको देखने को मिलेंगे, नदियाँ बहती हुई दिखेंगी। इसी तरह बीच पे जाओगे तो वहाँ आपको समुंदर का एरिया दिखेगा, और इन जगहों पर अलग अलग तरीके के लोग रहते हैं, उनके घर अलग तरीके के आपको देखने को मिलेंगे, उनके पहनावे आपको अलग देखने को मिलेंगे। तो आसपास की जो सराउंडिंग्स है वो भी आपको अलग देखने को मिलेगी, वो सेम नहीं रहेगी। अब activity 1 करते हैं। चलिए हम फॉरेस्ट से स्टार्ट करते हैं, जंगल से स्टार्ट करते हैं। अब ज़रा सोचो उन प्लांट, एनिमल या ऑब्जेक्ट के बारे में जो कि वहाँ पर आपको मिलेंगे। इसको आपको कॉलम 1 के अंदर लिस्ट कर लेना है, जो कि आपको Table 6.1 नीचे दिया उसके अंदर फिल करना है। अब लिस्ट करो थिंग्स यानी चीज़ें, एनिमल्स और प्लांट जो कि पाए जाते हैं, जो और भी दूसरे रीजन्स हैं जो कि आपको नीचे टेबल में दिया हुआ है उसके अंदर। तो थोड़ा सा टेबल देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। तो इस टेबल के अंदर देखो एनिमल, प्लांट्स और दूसरे तरीके के जो ऑब्जेक्ट पाए जाते हैं उस सराउंडिंग में, यानी उस एरिया के अंदर आसपास जो पाए जाते हैं, जैसे फॉरेस्ट एरिया हो गया, माउंटेन हो गया, डेजर्ट एरिया हो गया, सी वाला हो गया, या कोई और भी आप लिख सकते हो इस लास्ट कॉलम में। तो वहाँ पर कैसे एनिमल, कैसे प्लांट, कैसे ऑब्जेक्ट पाए जाते हैं उसके बारे में आपको इसमें लिखना है। आप उन एग्जाम्पल्स को भी कलेक्ट कर सकते हो जो कि स्कैटर्ड हैं, बिखरे हुए हैं थ्रू आउट दिस चैप्टर। यानी आप पूरा चैप्टर पढ़ोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलेंगी कि कहाँ पर क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं, तो वहाँ से वो चीज़ें आप लेके टेबल में फिल कर सकते हो। अपने फ्रेंड से डिस्कस करो, पेरेंट्स से, टीचर से, ताकि और एग्जाम्पल आपको मिल सके इस टेबल को फिल करने के लिए। आप बहुत सारी इंटरेस्टिंग बुक को कंसल्ट कर सकते हो, उसमें देख सकते हो। लाइब्रेरी जाओ, वहाँ पर बुक के अंदर देखो कौन सी बुक आप देखोगे, वो जिनके अंदर एनिमल्स की बात की गई हो, प्लांट की, या जो मिनरल्स वगैरह हैं अलग-अलग रीजन के, उनकी बात की गई हो, तो ऐसी किताबें आपको देखनी है, तो वहाँ भी आपको कुछ चीज़ें जा-, जानने को मिल जाएंगी।
आप कोशिश करो कि इंक्लूड करें बहुत सारे प्लांट, एनिमल, ऑब्जेक्ट, बड़े छोटे, हर एक कॉलम में इस टेबल के। अब किस तरीके के ऑब्जेक्ट हमको मिलेंगे जो कि ना तो एनिमल है ना प्लांट है, यानी आपको लिखना है कि हाँ इस इलाके में कौन से एनिमल पाए जाते हैं, इसमें कौन से प्लांट हमको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा और जो ऑब्जेक्ट्स के बारे में आपको लिखना है वो कौन से हो सकते हैं, क्या चीज़ है वो ऑब्जेक्ट। तो इसका आंसर आपको आगे ही दिया हुआ है, परहैप्स पार्ट्स ऑफ प्लांट, यानी शायद प्लांट के जो पार्ट हैं वो आपको मिल जाए, जैसे सूखी हुई पत्ती हो गई, या एनिमल के पार्ट्स आपको मिल जाए जैसे उनकी हड्डियाँ हो गई। इसी तरीके से हमको बहुत सारे तरीके की सॉइल मिल सकती है, पेबल्स मिल सकते हैं, कंकड़ियाँ जो होती हैं। तो ये देख सकते हो कि फॉरेस्ट एरिया में कैसी मिट्टी है, माउंटेन एरिया, डेजर्ट, सी, इन सब जगह पे कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो ये ऑब्जेक्ट में आ जाएंगे। वहाँ के पेबल्स, कंकड़ियाँ कैसे देखने को मिलती है। पानी के बारे में आप देख सकते हो, वाटर के बारे में आप लिख सकते हो, फॉरेस्ट में कैसा वाटर आपको देखने को मिला, माउंटेन में, डेजर्ट में, सी में, ठीक है। तो जो वाटर होता है ओशन में, उसमें सॉल्ट डिजॉल्व होती है, यानी वो नमकीन होता है, जैसा कि हम चैप्टर 3 में पढ़ चुके हैं। इसी तरीके से बहुत सारे ऑब्जेक्ट हो सकते हैं। तो इन सबको आपको टेबल में फिल करना है। तो जैसे जैसे हम चैप्टर में आगे बढ़ते जाएंगे आपको और भी एग्जाम्पल ऐड करते जाना है इस टेबल 6.1 में, और टेबल को हम डिस्कस करते जाएंगे जैसे जैसे हम ट्रेवल करते जाएंगे और भी इंटरेस्टिंग प्लेसेस में। तो ये जो टेबल है वो अभी मैं आपको नहीं कराऊंगा, एक बार पूरा चैप्टर पढ़ लेते हैं ताकि जो भी इंफॉर्मेशन इस चैप्टर में है वो हम कलेक्ट कर लें और फिर उसके बाद टेबल को भरेंगे, वरना जहाँ बीच में आ रहा है फिर से वापस जाओ टेबल में भरो, ठीक है। तो टेबल हम फाइनल में डिस्कस कर लेंगे। तो आज का ये टॉपिक हमारा यहीं पर एंड होता है। तो अगर आपको class 6 की और वीडियोस देखनी है तो इस तरह से आपकी वीडियो चल रही होगी। पहले आप वीडियो को लाइक कर लो, इधर लाइक का बटन होगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो यहाँ देख सकते हो नीचे मोर लिखा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप देख सकते हो सारी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। Class 6 science, class 6 maths, maths की चैप्टर वाइज भी प्लेलिस्ट है जो कि नीचे आपको मिल जाएगी। तो जो भी वीडियो आपको देखनी है उसके सामने जो लिंक दिया हुआ उस पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ से वो ओपन कर लोगे। जैसे class 6 साइंस देखनी है ना, तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो class 6 साइंस की वीडियो आपको सारी यहाँ पर मिल जाएगी। Okay, thank you.